गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज 22 जून 2022 है। dainik jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे, जो upsc, STATE PCS या किसी भी वन डे एग्जाम के Prelims, Mains और Interview तीनों ही पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पर लाइक कर दें। फर्स्ट पेज पे जो ये न्यूज़ है, ये न्यूज़ अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम लोग राष्ट्रपति के इलेक्शन का वेट कर रहे थे, तो राष्ट्रपति के इलेक्शन का जो घोषणा किया है एनडीए ने, वो द्रौपदी मुर्मू का घोषणा किया है, इन्हें कैंडिडेट बनाया है और विपक्ष ने यशवंत सिन्हा जी को राष्ट्रपति का कैंडिडेट बनाया। अब देखिए, ये अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी शख्स चुने जाएंगे वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। एग्जाम पर्सपेक्टिव से राष्ट्रपति का चुनाव अपने आप में इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, क्या प्रक्रिया अपनाया जाता है, या राष्ट्रपति से संबंधित जो भी आर्टिकल है उस आर्टिकल को लक्ष्मीकांत के बुक से आप लोग देख लीजिएगा, वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। अगेन अग्निवीर योजना के बारे में दिया हुआ है इस यहाँ पे, तो मैंने बोला कि डेली इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अग्निवीर के बारे में बेसिकली एक अपना पर्सपेक्टिव बनाइए कि हाँ अग्निवीर क्या है, उसका कुछ सकारात्मक संदर्भ क्या हो सकता है, चार पांच सकारात्मक संदर्भ जो लीजिए, कुछ निगेटिव इम्पैक्ट भी देखिए कि हाँ इसका क्या निगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है और क्या सॉल्यूशन हो सकता है। तो इससे ज़्यादा देखने की आवश्यकता नहीं है। राहुल से ईडी ने कोई पूछताछ, यहाँ पे देखिए ईडी इंपॉर्टेंट, राहुल गांधी से क्या पूछताछ कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ईडी इंपॉर्टेंट है। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट है वो है नेशनल हेराल्ड केस। तो दो न्यूज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, एक तो ईडी इंपॉर्टेंट है, ईडी पे हमने कई बार डिस्कस किया है। 1956 में ईडी की स्थापना हुआ था इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का, और बेसिकली दो एक्ट के उल्लंघन पे ईडी एक्शन लेती है, prevention of money laundering act 2002 और FEMA act 1999, foreign exchange management act 1999। तो ये दो एक्ट के उल्लंघन पे ईडी एक्शन लेती है, यानी ईडी ने अगर माननीय राहुल गांधी जी को सम्मन किया है या उन्हें बुला रही है तो बेसिकली उन्होंने इन दो एक्ट का वायलेशन किया होगा, इसलिए उन्हें बुला रही है। दूसरा है कि नेशनल हेराल्ड केस क्या होता है, इस पर भी हमने डिटेल से डिस्कस किया था, आज मैं चर्चा नहीं करूंगा। तो ये दो पर्सपेक्टिव यहाँ से इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, एक मंच पे होंगे भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्री, बेसिकली राष्ट्रमंडल का सम्मेलन होने वाला है और ये रवांडा की राजधानी किगाली में होने वाला है। और किगाली से एक इम्पॉर्टेंट एग्रीमेंट भी है जो आप लोग पढ़े होंगे, तो किगाली में ये सम्मेलन होने वाला है। तो बेसिक थोड़ा सा मैं डिस्कस कर दूंगा यहाँ पे कि आखिर राष्ट्रमंडल सम्मेलन क्या होता है और ये मीटिंग किस रूप में इम्पॉर्टेंट है।
राष्ट्रमंडल सम्मेलन 2022 का आयोजन किगाली में किया जा रहा है। 23 से 25 जून 2022 यानी कल से ये शुरू होगा और 25 जून तक ये चलेगा। रवांडा की राजधानी किगाली में हो रहा है। राष्ट्रमंडल बेसिकली छः महाद्वीप में फैले तिरपन देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है। ये ऐसे देश हैं जो पूर्व में ब्रिटेन के उपनिवेश रह चुके हैं। तो राष्ट्रमंडल के जितने भी देश थे वो पहले ब्रिटेन के उपनिवेश रह चुके हैं और टोटल इसमें तिरपन देश इसमें शामिल हैं। अंतर सरकारी मतलब होता है कि जब सरकार और सरकार किसी संगठन का पार्ट हो तो उसे अंतर सरकारी संगठन कहा जाता है, राइट। तो राष्ट्रमंडल क्या है? एक अंतर सरकारी संगठन है। इन सभी देशों ने लोकतंत्र, लैंगिक समानता और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इन देशों में अफ्रीका में 19, एशिया में 8, अमेरिका में 3, कैरेबियन में 10, यूरोप में 3 तथा दक्षिण प्रशांत में 11 देश शामिल हैं। इसके अंतर्गत दुनिया की लगभग एक तिहाई आबादी और विभिन्न जाति, धर्म, भाषा और आय से संबंधित लोग शामिल हैं। इनमें से लगभग 60% की आयु 30 वर्ष से कम है। और सबसे इम्पॉर्टेंट देश अगर आप देखिएगा तो तीन चार जो सबसे इम्पॉर्टेंट देश हैं उनमें Australia, Canada, New Zealand, Bharat, Malaysia, दक्षिण अफ्रीका जैसे देश शामिल हैं जो राष्ट्रमंडल का पार्ट रह चुका है, जो कभी न कभी ब्रिटेन का उपनिवेश रह चुका। तो उन्हीं का एक सम्मेलन होता है राष्ट्रमंडल सम्मेलन। तो देखते हैं राष्ट्रमंडल में क्या घोषणा होती है। इसकी जो भी घोषणा होगी वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। घोषणा इंपॉर्टेंट होने वाला। देखिए इस महीने में तीन इंपॉर्टेंट समिट हैं। एक तो 23 से 25 जून के बीच में जो राष्ट्रमंडल सम्मेलन हो रहा है जिसमें हमारे देश के विदेश मंत्री शामिल होंगे। दूसरा, इसी पीरियड में 23 से 25 के बीच में ही ब्रिक्स का आयोजन होने वाला है, ब्रिक्स समिट का, जो चीन की अध्यक्षता में हो रहा है और ये ऑनलाइन समिट होगा जिसमें प्रधानमंत्री जी पार्टिसिपेट करेंगे। और जो तीसरा समिट है वो जी सेवन का समिट है। आई थिंक 26 से 28 के बीच में जी सेवन का समिट होने वाला है जो जर्मनी में होगा और हो सकता है हमारे देश के प्रधानमंत्री वहाँ पे फिजिकली यात्रा करें, वहाँ पे जाएं। तो ये तीनों ही समिट एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट होगा, इस पे आपकी भी नज़र रहनी चाहिए और हम लोग भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। योग दिवस पे और मजबूत हुई भारत की सॉफ्ट डिप्लोमेसी। डिप्लोमेसी बेसिकली दो तरह का होता है, एक तो हार्ड डिप्लोमेसी होता है और एक सॉफ्ट डिप्लोमेसी होता है। हार्ड डिप्लोमेसी मतलब होता है कि किसी देश को, डिप्लोमेसी मतलब होता है कि किस तरह से आप किसी अन्य देश को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो जब आप किसी देश को पैसा के दम पे, सेना के दम पे, हथियार के दम पे किसी देश को इन्फ्लुएंस करने का काम करते हैं तो उसे कहा जाता है हार्ड डिप्लोमेसी या हार्ड पावर डिप्लोमेसी।
भारत क्या है, हार्ड पावर डिप्लोमेसी नहीं है। अमेरिका देखिए हार्ड पावर डिप्लोमेसी है, पैसा के दम पे या अपने पावर के दम पे अन्य देशों को इन्फ्लुएंस करता है, तो अमेरिका को आप कहिए हार्ड पावर डिप्लोमेसी है। भारत जो है सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी है, क्योंकि भारत आप देखिएगा कि योग के दम पे विश्व के 150 देशों को भारत ने इन्फ्लुएंस किया, यानी 150 से अधिक देश में योगा का कार्यक्रम मनाया गया, जो योग भारत की ही देन है। तो ऐसी चीज़ जहाँ पे आप अन्य चीज़ों के माध्यम से किसी अन्य देश को इन्फ्लुएंस करते हैं तो उसे कहा गया सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी। किसी स्किल के द्वारा करते हैं, किसी तकनीक के द्वारा करते हैं या किसी पद्धति के द्वारा करते हैं तो उसे कहा गया सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी। तो एक तो योगा हो गया भारत की सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का आधार स्तंभ कर सकते हैं। और दूसरा देखिएगा गांधी जी, जब गांधी जी के जन्म दिवस मनाया गया था तो आई थिंक 150 से अधिक देश में गांधी जी का जन्म दिवस भी मनाया गया था। तो भारत की सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का आधार स्तंभ गांधी जी को भी माना जाता है। इसको एक बार देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और इसमें बेसिकली इंपॉर्टेंट है DFC, dedicated freight corridor. Dedicated freight corridor जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि हम अपने निर्यात को बढ़ावा बढ़ावा देना चाहते हैं। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर में बेसिकली रेलवे में जो लाइन है, जो जिस जैसे मान लीजिए ये रेलवे का लाइन है, दो लाइन है, तो यहाँ पे गाड़ी एक से जाती है और एक से गाड़ी आती है। तो इसी तरह से दो एक्स्ट्रा लाइन बन रहा है यहाँ पे, जिस लाइन पे सिर्फ जो है मालगाड़ी जाएगी और मालगाड़ी आएगी, ताकि जल्द से जल्द जो है मालगाड़ी के द्वारा जो भी सामान है उस सामान को समुद्र के पास पहुंचाया जा सके, ताकि निर्यात हमारा फास्ट हो सके। इसी का कॉन्सेप्ट है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। चुनौतियों से निपटने के लिए द्विपक्षीय रक्षा संबंधों को विस्तार देंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए ये जो हैं ये ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री हैं और इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री भी हैं ये। इनका नाम है रिचर्ड मार्सेल। तो ये भारत आए हुए हैं और भारत के विदेश मंत्री से मुलाकात कर रहे हैं। अब ऑस्ट्रेलिया भारत के लिए इम्पोर्टेंट क्यों है ये तो हमने कई बार डिस्कस किया, लेकिन एक खास पॉइंट जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा वो है ETCA। ETCA मतलब होता है economic cooperation and trade agreement. अब ये याद रख लीजिएगा कि ऑस्ट्रेलिया पहला विकसित देश है जिसके साथ भारत ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया। भारत ने इससे पहले यूएई के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया, लेकिन यूएई विकसित देश नहीं है। ऑस्ट्रेलिया पहला विकसित देश है जिसके साथ भारत ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया। और इसको जब आप पढ़िएगा तो इसमें कई सारा ऐसा चीज़ें हैं जिसको पहली बार इंक्लूड किया गया, या उसमें कहीं ना कहीं भारत के जो हित है, भारत के किसानों के हित, उसको ध्यान में रखा गया। जैसे ये जो एग्रीमेंट है, इस एग्रीमेंट से कृषि प्रोडक्ट को बाहर रखा गया ताकि भारत के किसान जो हैं वो प्रभावित ना हो।
बाकी मैं डिटेल से डिस्कस नहीं करूंगा, ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया इंडिया संबंध पे कई बार हमने चर्चा किया। मिट्टी और पर्यावरण बचाने के लिए सामूहिक प्रयास करने होंगे। ईसा फाउंडेशन है बेसिकली तमिलनाडु की, वो इस पे काम कर रही है, तो उसी को लेकर के यहाँ पे माननीय रक्षा मंत्री जी का स्टेटमेंट है। उड़ीसा में सूचना अधिकार कानून के दायरे में आया विजिलेंस विभाग, एक बार इसको देख लीजिएगा। हाँ, इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज का यह है, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत हैं T S Tirumurti, T S Tirumurti. अब वो रिटायर होने वाले हैं टी एस त्रिमूर्ति, तो उनके जगह पे अभी रुचिरा कंबोज संयुक्त राष्ट्र में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त होने वाली हैं। ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रुचिरा कंबोज यूएन में भारत की अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त होने वाली हैं। ओके, उसके बाद जो ये है रेलवे इनोवेशन पोर्टल का शुरुआत, स्टार्टअप का मौका, तो इसको भी देख लीजिएगा। इनोवेशन पोर्टल की शुरुआत कर रहे हैं और रेलवे में भी स्टार्टअप का मौका रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा दिया जा रहा है। बाकी ये अगर आप देखेंगे, स्वास्थ्य विद्यालय के कुलाधिपति पद से राज्यपाल को हटाने का बिल पास। देखिए ऑलरेडी बंगाल में इस तरह का काम चल रहा है कि वहाँ के जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उस यूनिवर्सिटी का कुलाधिपति राज्यपाल को हटा करके मुख्यमंत्री बना दिया जाए। इसके लिए बिल पास हो गया राज्यसभा में, सॉरी विधानसभा में। अब विधानसभा में अगर कोई बिल पास हो जाता है लेकिन फाइनली आता किसके पास है? राज्यपाल के पास। और राज्यपाल अगर उस पर साइन मान लीजिए नहीं किया या लटका कर रख दिया तो फिर तो कानून बनेगा नहीं। तो अल्टीमेटली यही होने वाला। इस तरह का बिल भले ही विधानसभा पारित कर दे लेकिन उसको साइन करेगा राज्यपाल, और जहाँ पे राज्यपाल की शक्ति सीमित किया जा रहा है मुझे नहीं लगता कि राज्यपाल यहाँ पे साइन करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में बिल, बिल जो है नल एंड वॉइड भी हो सकता है। ऑलरेडी इसके बारे में हमने डिस्कस किया है कि 22 से 25 जून किगाली में होंगे जयशंकर, तो हमारे देश के विदेश मंत्री वहाँ पे होने वाले हैं और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की चर्चा किया जाएगा किगाली में राष्ट्रमंडल सम्मेलन में, उसका डिस्कशन यहाँ किया गया है। जैसे स्वास्थ्य, शहरीकरण, जीवन यापन की बेहतर आ, मौका कैसे होगा, तो ये सब पे यहाँ पे चर्चा किया जाएगा। हमारे देश के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उनका स्टेटमेंट है कि मध्यस्थता प्रक्रिया में घरेलू अदालतों के हस्तक्षेप की आशंका निराधार, एन वी रमना। इसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा।
गांव से जिला स्तर पर परामर्श से तैयार किया जा रहा राष्ट्रीय पाठ्यक्रम। एनसीईआरटी बेसिकली जो है एक पाठ्यक्रम तैयार कर रही है जिसमें विभिन्न जगह के जो परामर्श लिया जा रहा है, गांव से लेकर के जिला में, शहर में, हर जगह परामर्श लिया जा रहा है। और एक उसको सकारात्मक कदम कहिए कि अगर कोई सरकार बिल ला रही है, सरकार कानून ला रही है या सरकार कोई प्रस्ताव ला रही है, तो उस प्रस्ताव पे पहले व्यापक विचार विमर्श हो सकती है। परसों मुझे एक एडिटोरियल याद है कि सरकार जब भी कोई इस तरह का बिल लाए, जैसे सरकार किसान बिल लाए तो सरकार ने किसानों के लिए बिल लाया, तो उस बिल को लाने से पहले सरकार को व्यापक विचार विमर्श करना चाहिए था, किसान से बातचीत करना चाहिए था, जो सरकार नहीं की। इसी तरह से सरकार जो अग्निवीर योजना लाई तो उस पर भी सरकार को पहले व्यापक विचार विमर्श करना चाहिए था, जो नौजवान हैं उनसे बातचीत करना चाहिए था, जो सरकार नहीं की। इसलिए दोनों का व्यापक रूप में विरोध देश में हुआ था। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखिएगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ये सरकार लाई और देश में कहीं इसका विरोध नहीं हुआ, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लाने से पहले देश भर में उसमें विचार विमर्श किया गया था। इसी तरह से राय जिला स्तर पे, गांव स्तर पे राय भी मांगा गया था। तो ये काम एक सकारात्मक रूप में कह सकते हैं कि जब लोकतंत्र में सरकार कोई इस तरह का बिल लाती है, कानून लाती है या इस तरह का कोई पाठ्यक्रम ला रही है, तो उसमें लोगों से बात किया जाए और लोगों की जो समस्याएं हैं उसको समाहित करने का प्रयास किया जाए। अगेन यहाँ पे दिया हुआ इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। हमारे होने वाले राष्ट्रपति के बारे में कुछ चर्चाएं यहाँ पे हैं। ये पूरा का पूरा पेज लगभग मैक्सिमम न्यूज़ यहाँ पे है दिया हुआ अग्निपथ योजना के बारे में, तो इसको पढ़ने के डिटेल में आवश्यकता नहीं है, बस बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। असम में बाढ़ से अब तक बेरासी लोगों की गई जान, इकतालीस लोग प्रभावित। असम में बाढ़ की समस्या आ चुकी है ऑलरेडी, बेरासी लोगों की जान चली गई है और यहीं बिहार में भी बाढ़ की कंडीशन होती है। देखिए बाढ़ में इम्पोर्टेंट ये है कि बाढ़ आखिर प्रत्येक वर्ष आती है तो आती क्यों है? क्या बाढ़ का समाधान का कुछ सकारात्मक प्रयास हो रहा है? क्या बाढ़ के समाधान का कुछ परमानेंट प्रयास किया जा रहा है? राष्ट्रीय बाढ़ आयोग ने अपनी क्या रिकमेंडेशन दिया था और बाढ़ के सॉल्यूशन के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं, बाढ़ के सॉल्यूशन के लिए तकनीक का क्या-क्या प्रयोग कर सकते हैं, तो ये सब संदर्भ इम्पॉर्टेंट है। जब बाढ़ पे या सूखा पे आप नोट्स बनाइएगा तो इस सब संदर्भों को देखने का प्रयास कीजिएगा कि बाढ़ का क्या कारण है, अभी तक बाढ़ को रोकने के लिए क्या उपाय हुए हैं, बाढ़ को रोकने में तकनीक का क्या इस्तेमाल हो सकता है, बाढ़ को रोकने के लिए आप क्या सजेशन दे सकते हैं, या जो इनके अन्य जो पर्सपेक्टिव है उस पर्सपेक्टिव को देखने की आवश्यकता है।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो कल मनाया गया उसका थीम याद रख लीजिएगा, yoga for humanity, yoga for humanity यानी मानवता के लिए योगा, इसका हिंदी में थीम हुआ। तो इस थीम को याद रख लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 2022 में जो ये आठवां अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस था, पहली बार 2015 में मनाया गया था यूनाइटेड नेशन के रिकमेंडेशन पे। निजी कंपनी के बजाय रेलवे स्टेशन को खुद संवारेगा सूरत। कमलापति रेलवे स्टेशन याद अब सभी को होगा कि जो मध्य प्रदेश में है, भारत का पहला रेलवे स्टेशन है जिसे आईएसओ सर्टिफाइड किया गया था, पीपीपी मोड पे बना था, निजी कंपनी और सरकार दोनों मिलकर बनाई थी और शानदार कह सकते हैं रेलवे स्टेशन है, बहुत शानदार रेलवे स्टेशन है। तो उसी तरह का रेलवे स्टेशन अब क्या होगा कि जो गवर्नमेंट कंपनी है वही बनाएगी, यानी सरकार ही बनाएगी रेलवे स्टेशन। तो ये एक, इसको भी एक पॉजिटिव इम्पैक्ट कर सकते हैं। इक्यावन रेलवे स्टेशन जो रेलवे खुद बनाएगी और शानदार बनाएगी, जिस तरह से कमलापति रेलवे स्टेशन रेलवे सर ने बनाया है। गौमुख के गंगा जल को वैश्विक पहचान दिलाने में चरक संहिता बनेगी आधार। गंगा निकलती है गौमुख से और जहाँ से निकलती है वहाँ के जो पानी होता है, शुद्ध पानी होता है, उसको जीआई टैग दिया जाए। बेसिकली इसी की बात हो रही है। अब जीआई टैग की बात हुई तो जीआई टैग जो है बेसिकली दिया जाता है डब्ल्यूटीओ के ट्रिप समझौता के द्वारा। डब्ल्यूटीओ के TRIPS, T R I P S, trade related intellectual property rights, ये समझौता है और इसी समझौता के तहत डब्ल्यूटीओ जो है बेसिकली जीआई टैग देती है। और भारत में अगर आप देखेंगे तो जीआई टैग के लिए अधिनियम आया था जीआई टैग एक्ट 1999, उसी के द्वारा भारत में जितनी भी वस्तु है सबको जीआई टैग दिया जाता है। अफगानिस्तान में संस्कृति संहार, एक बार इसको देख सकते हैं जिस तरह से अफगानिस्तान में हाल में ही वहाँ पे गुरुद्वारा पे हमला किया गया, उसके बाद विश्व भर में इसकी आलोचना हो रही है और ख़ास करके भारत और जहाँ पे नॉन इब्राहिम रिलीजन के लोग रहते हैं वो इसकी आलोचना कर रहे हैं। अगेन ये जो है यहाँ पे कुछ डाटा है, ये डाटा एग्जाम पर्सपेक्टिव से, मेंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और इस डाटा पे पहले भी हमने चर्चा किया है, इसको आप लोग नहीं लिखे होंगे तो लिख लीजिएगा। डाटा इंपॉर्टेंट ये है कि जो हाल में रिपोर्ट आई है संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त द्वारा ग्लोबल अपील रिपोर्ट 2022, इसमें कहा गया है कि 2021 में जलवायु परिवर्तन और आपदा से जुड़ी घटनाओं के कारण विश्व में दो टू पॉइंट थ्री सेवन करोड़ लोग विस्थापित हुए हैं, जिसमें 50 लाख से अधिक लोग भारत में विस्थापित हुए हैं। यानी जलवायु परिवर्तन के कारण भारत में 50 लाख से अधिक लोग विस्थापित हुए हैं, तो ये कहा गया है इस रिपोर्ट में।
ओके, नेक्स्ट जो एडिटोरियल है, ये एडिटोरियल है, इसको आप लोग एक बार देख सकते हैं। एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें ये चर्चा किया गया है कि माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा ये जो घोषणा किया गया है कि 18 महीने में यानी आगामी डेढ़ वर्ष में 10 लाख गवर्नमेंट जॉब दिया जाएगा, वो भी केंद्र सरकार की नौकरी दी जाएगी। तो उसका क्या पर्सपेक्टिव है, उसका क्या पर्सपेक्टिव है उसी बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो एक बार इसको आप लोग देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन एक बार पढ़ सकते हैं। अब देखिए ये टॉपिक अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने एक बार म्यांमार पे डिटेल से डिस्कस भी किया था, जब हमारे देश के रक्षा मंत्री जी म्यांमार गए थे तो वहाँ पे मैंने डिटेल से इस पर चर्चा किया था। एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। म्यांमार भारत के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? तो म्यांमार भारत के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है कि हम लुक ईस्ट नीति की जगह एक्ट ईस्ट नीति को क्रियान्वित कर रहे हैं। तो एक्ट ईस्ट नीति को लेकर हम चल रहे हैं, आसियान के साथ अपने संबंधों को इम्प्रूव कर रहे हैं। और आसियान में अगर आप देखेंगे सबसे मजबूत देश तो एक वियतनाम है, तो निश्चित रूप में इस रूप में हमें वियतनाम की ज़रूरत होती है। दूसरा कि वियतनाम और चीन का युद्ध भी हो चुका है, तो वियतनाम और चीन दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं। तो अगर कौटिल्य के विचार देखिए तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो इस रूप में भी म्यांमार की हमें आवश्यकता है। तीसरा देखिए कि भारत अब दक्षिणी चीन सागर तक पहुंच रहा है, दक्षिणी चीन सागर तक पहुंच रहा है तो Bharat India Myanmar Thailand highway को एक्सटेंशन करके हम इसको बढ़ा रहे हैं वियतनाम तक, ताकि दक्षिणी चीन सागर तक हम डायरेक्टली जा सकें। जो रोड हम बना रहे थे म्यांमार और थाईलैंड तक, सिर्फ उस रोड को हमने लाओस, कंबोडिया और वियतनाम तक एक्सटेंड किया। तो इस रूप में भी वियतनाम की हमें आवश्यकता है। चीन को परिसंतुलित करने के लिए वियतनाम की आवश्यकता है। तो कई सारे पर्सपेक्टिव ऐसा है जिसके लिए हमें वियतनाम की आवश्यकता है। ग्लोबल सप्लाई चेन को डेवलप करना है। इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क अगर आप देखिए, इसमें वियतनाम भी शामिल है, जो हाल फिलहाल में क्वाड के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया था इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, जिसमें तेरह देश थे और ये तेरह देश सप्लाई चेन अपने एक दूसरे का डेवलप करते हैं, तो इसमें भी वियतनाम शामिल था। तो कई सारे पर्सपेक्टिव ऐसे हैं जिसमें हमारे लिए वियतनाम इम्पॉर्टेंट है और उसी के बारे में यहाँ पे कुछ चर्चा है, तो उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी डिटेल्स ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है। भारत और ब्रिटेन एफटीए समझौते दीपावली तक होने की उम्मीद। जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन भारत आए थे तो उन्होंने ये कहा था और अपने अधिकारियों को ये कहा था कि दीपावली तक get it done by Deepawali, यानी दीपावली से पहले इसको डन कीजिए। और यही कहना है हमारे देश के वाणिज्य मंत्री जी का। बाकी स्टील के निर्यात शुल्क हटाने के पक्ष में नहीं है वित्त मंत्रालय, और बागवानी में खेती में आधुनिक टेक्नोलॉजी अपनाने पे जोर, इसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है इसमें कि कृषि का मॉडर्नाइजेशन कैसे हो रहा है, कृषि का मॉडर्नाइजेशन कैसे हो रहा है और क्या-क्या टेक्नोलॉजी कृषि के मॉडर्नाइजेशन को यूज करने के लिए सरकार कर रही है, ये मेंस पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक अपने आप में इंपॉर्टेंट है।
गैस संकट के साथ जर्मनी पे मंडराने लगी मंडी का खतरा। ऑलरेडी हम लोग डिस्कस किए थे कि जर्मनी जो एक नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन द्वारा जुड़ा हुआ है रूस से, जर्मनी आपने देखा होगा कि अभी नाटो में जर्मनी है, लेकिन जर्मनी ने खुल के रूस की आलोचना नहीं किया था। इटली को देखिए, खुल के रूस की आलोचना नहीं किया था। इसका रीज़न था कि बहुत हद तक ये देश जो है रूस पे डिपेंडेंट है। गैस का आयात, गैस का जो सप्लाई होता है 40% सप्लाई रूस ने कम कर दिया जर्मनी का और अन्य यूरोपीय देश का। और रूस के गैस का सबसे बड़ा आयातक जर्मनी है, सेकेंड नंबर पे इटली है। तो रूस, जर्मनी और इटली कभी खुल के रूस का विरोध इसलिए नहीं करती हैं, राइट। तो अब जैसे ही 40% कमी कर दिया गैस का, वैसे ही यहाँ पे मंदी का खतरा मंडराने लगा कि जर्मनी पे मंदी आ सकता है और इसी तरह से इटली पे मंदी आ जाएगा। आप सोच के देखिए कि रूस अचानक अगर गैस देना बंद कर दे यूरोप को, तो यूरोप का क्या कंडीशन होगा? पूरा पूरा यूरोप में आपात कंडीशन आ जाएगा या मंदी पूरा पूरा यूरोप में आ जाएगा। तो इसलिए इस कंडीशन से चूंकि अब रूस भी दबाव बनाना चाहता है नाटो देशों पे, रूस भी यूरोपीय यूनियन पे या यूरोप पे दबाव बनाना चाहता है कि आप जो है यूक्रेन का साथ नहीं दीजिए, यूक्रेन को हथियार देना बंद कीजिए ताकि ये युद्ध इतना दिन ज़्यादा नहीं चले। तो ये दबाव बनाना चाहता है यूक्रेन, रूस बनाना चाहता है यूरोपीय यूनियन पे कि वो यूक्रेन का मदद करना बंद करे, यूक्रेन को हथियार देना बंद करे ताकि ये युद्ध अधिक दिन तक एक्सटेंड ना हो और रूस की विजय हो। तो हर एक देश इस तरह की टैक्टिक्स का प्रयोग करती है, समय समय पे रूस भी कर रहा है। भारत ने काबुल में गुरुद्वारे पे हुए हमले की यूएन में की निंदा। एक तो इसको भाई आप लोग देखिए कि जिस तरह से काबुल में घटना हुआ था उसको लेकर के भारत ने निंदा किया है, और साथ ही साथ मालदीव में योग दिवस में जो मना रहे थे कुछ लोग, तो वहाँ पे कुछ कट्टरपंथी आकर के हमला किया है। यद्यपि मालदीव के विदेश मंत्रालय ने स्पष्ट तौर पे कहा कि कोई भी कट्टरपंथी इस तरह का अगर हमला करता है तो वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। चलिए इतना ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, थैंक यू सो मच। जिन लोगों ने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।